राम के नाम पर एक बाफिर चतिजगर प्रदेश में सियासत गर्माई हुई है जो कॉंग्रेस की तुष्टी करण की राजनिती है और वोट की राजनिती के करण बहु सेंकर हिंदू समाज की भावनाओं को आहत कर रहे हैं जिसको कभी हिंदू समाज बल्दास्त नहीं करेगा 36 गड़ के निवासी है और यह हमारे रामलला का जन्म भूमी है नानी हाल है तो इसके हिसाब से हमको तो 5 इकड़ के एक इकड़ भी देना नहीं चाहिए उनके जो वाज है उनमें चेंज करना चाहिए आज 5 इकड़ मंग रहे हैं कलको 15 इकड़ मंगेंगे कबरिस्तान को लेकर 36 गड़ में बवाल मचा हुए कारण यह है कि मुख्यमंत्री भूपेश बगेल को कुनकुरी विधायक यूडी मिंज ने एक पत्र लिखा जिसके मादम से रायपूर के नकपूरा में 5 इकड़ कबरिस्तान के लिए जमिन की मांग की गई वहीं इस पत्र को लेकर क्या कुछ आगे की कारवाई हुई है उस पे एक रिपोर्ट आप चरूर देखिए जननी जन्म भूमिष्य स्वर्गा दपी गरियसी भगवान स्री राम चंद्र जब रावन को लंका में हरा कर यहां अपने घर अयोध्य वापस लोटे तो उन्होंने अपने पुन्य भूमी को इस्परण करते हुए नमन किया और यह वाक्य कहे उसी प्रकार आज हम पहुँचे हैं राजधानी रायपूर से कुछ दूरी पर इस्थित चंद्खुरी धाम जहां राम के ननिहाल मातक कौसलिया का मंदिर है कब्रिस्तान को लेकर शिड़े विवात के बीच यहां आने वाले भक्तों श्रधालों से हम जानने का प्रयास करेंगी कि वह इस मुद्धे पर क्या सोचते हैं जस्पूर के विधायक यूडी मिंच के द्वारा यहां नकपूरा के जो सर्पंच है दसिल्दर के माधियां से पांच एकड़ की भूमी मांगी गई है तो उस पर स्रधालू क्या सोचते हैं आईए पुछते हैं हम तो रही बात चतिसगड़ के निवासी है और यह हमारे रामलला का जन्म भूमी है नानी हाल है तो इसके हिसाब से हमको तो पांच इकड़ का एक इकड़ भी देना नहीं चाहिए क्यों दे हम हमारे चतिसगड़ की लोग अपने जमीन में एक इकड़ का भी डिमांड नहीं कर रहे हैं तो उनको पांच इकड़ वो भी बहुत बड़ी बात है क्यों दे उनको अपने नियम धरम कानून पर जो भी है अपने में उनको खुद से मैनेज करना चाहिए और उनके जो रिवाज है उनमें चेंज करना चाहिए आज पांच इकड़ मंग रहे हैं कल को पंदरा इकड़ मंगेंगे तो हमें बिल्कुल नहीं देना चाहिए बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए क्यों दे भाई हम अपनी यह जो भूमी है यहां अमारा जन्मुवा है यहां राम जी का खुदना निहाल है उनका यहां से कोई वास्ता ही नहीं है तो हमको बिल्कुल नहीं देना चाहिए कब्रि तो इतना पकड़ा तो इतना हाथ पकड़ लेते हैं वह यहां हो रहे है चतिस गड़ में अब हमर बनके विचार ही लिखता है कि माता काउचिला नजदिक चेहर चाहिए जो कब्रिस्तान मांग करा थे वह होना ही निक चाहिए कावर कि यह हमरा चतिस गड़िया मना बहुत जल्दी ओकर लोग लम्माया माते हैं अब यह जाती परवरतन है ना बहुत जल्दी भीगरती है वो तो हमरा भी चतिस गड़िया जो भूपेश कारे ना हम उला भी निम्यदान करा था निकि यहां आजपास देवा ही मत जगा उन ना बनना नहीं चाहिए यावर की यह नजदिक में बनी थे जो माता हम कंसिल्ण जो इरत आत्वां बनाए न वोग में भी बहुत परवरतन हो तो नहीं देना चाहिए सथ में लोग को हमारे तरह एरिया में देने नहीं नहीं चाहिए आप यही चंदपुरी में ही रहते है जिए लगता है कि ज़स्पुर के विधायक है उन्होंने यहां इसाइश समाज के लिए 5 एकड़ भूमी इसाइश कबरिस्तान के लिए माँच जरुवत यहां है नहीं है हमारे अरिया में तो अगर आएगा तो महल बना ले यहां तो कभ्जा कर लेगा उन्हीं लोग वहमारे जिस तरह कभरिस्तान के बात हो रही है, मैं सरकार से और जितने भी हमारे जन्प्रतिनिदी है, कोई भी पाल्टिक हो, तुन सबसे मैं यही कहना चाहूंगा, कि हमारा यह धर्म है, कि पहले हम हिंदू को महत्तो दें, क्योंकि हमारा इस छेत्र हिंदू का है, और 90 परशन से उ राजनिती अपनी जगा है, लेकिन हम यहां के छेत्र हैं, हम भी एक पाल्टि से जुड़े हुए हैं, ऐसा नहीं है कि सभी दल, कोई ना कोई आदमी कुछ की पाल्टि से जुड़ा हुआ है, लेकिन जो हमारी आस्था है, वो ज्यादा मात्तो है, चाहे वो विज्जेपी क हम इसाई धर्म ज्यादा है, आप उस चेत्र में बिल्कुल दीजिए, कभरिस्तन दीजिए, मज्जीद बनाईए, हमें कोई दकलिफ नहीं है, हमारे चेत्र में कहीं हमारे हिंदू ज्यादा है, तो हमें आज यहां तकलिफ हो गई यह सब चीज, देखो ऐसा है कि मैं मा कौ और यहां आसपास में ऐसा कोई विवादित जमीन भी नहीं है और कोई धर्म का विवाद वाला कोई काम ही नहीं समझो जो है उसको आप समालो और जो नहीं है उसको इस्थापित करने कोशिस मत करो मेरे कहने को मतलब है मैं किसी धर्म का विरोध नहीं हूँ जो है वास्तविक तो उसको आप सम्हालों न भाई और आप नया कोई ला करके रहोगे इससे क्या है कि अधराक्ता बढ़ेगी असंतोज बढ़ेगा क्या मतलब इस सब करने से और जमीन चाहिए तो अपना जो बोर रहे हैं वो अपना देख ले कहीं पर विधायक है जस्पूर कुंकुरी के जो देखें न पांच एकड जमीन आप उसी तरफ दिखा देजिए तो कोई बात नहीं है जस्पूर दिखा देजिए तो आप उसी तरफ दिवा दिजिए इधर अपना क्या है यह इधर नहीं है तो आसा मत करिए अब सब इसको देख करके सब अपना धर्म के लिए मंगेंगे कहां कहां देख आएंगे कहां कहां कैसे करेंगे फिर नहीं तो रहने के लिए जगा नहीं है और पांच पच एकड जमीन आप कबरिस्तान के लिए मंग रहे हो तो यह तो गलत है माक कौसलिया के धाम चंदकूरी से होते हुए हम उस स्थान में पहुँचे हैं जहां कबरिस्तान की मांग की जा रही है जी हां हम है चंदकूरी से लगे हुए नकपूरा गाओं में जहां पर कबरिस्तान को लेकर विवाद शिड़ा हुआ है यहां पांच एकड भूमी में कबरिस्तान की मांग की जा रही है इसाई समाज के लिए यूडी मिंज जोकी कुनकूरी जस्पूर के विधायक हैं वह यहाँ पर इसाई समाज के लिए जमीन की मांग कर रहे हैं कबरिस्तान बनाने के लिए तो आज नकपूरा में पहुँचकर हम यहां के ग्रामिडों के सासा जन प्रतिनीदियों से भी जानने का यह प्रयास करेंगी कि वह इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं वhouse бер यहां कुछ स अबब के हुआ है यहां यहां के गैट हुआ है यहाँ में क़ृम मिटेंग होने के बाद में फरस्ताव ने इन के बाद में क्या है वर कव कावीद में ग्रावित में जमीड़ा अभी किसी करनी चूटा है तू तो वैसे निवख़वातों से लिगान से नहीं लेय में जानकारी में होगा कि सब्सक्राइब प्रीव है है समाज सर्पंच पती नहीं दिये थिक प्रस्ता आप कर दिये थे उस्काइब करने के बाद मीटिंग हुआ मीटिंग में फिर रद हो गया तो तरपंच को आपति थी कि गाउवा लोग आपति थी कि गाउवा लोग आपति थी तरपंच को कोई आपति नहीं थी तरपंच हम लोग बनाए तो हमारे साथ इस कारण से मतलब सभी का आपति जनक नई देना है प्रपन्स के प्रफक कॉन कोभाहे और में घंड़ लागामों करें यह गोटकावे दीषावीन, मैं देणावेट कर है् सदस्की चारागामों कि दादा पर पिद हो दोर्म लागामों में सब्सक्राण ही जमीन संसलोड से म예요 जी पता है तस्किलदार के माध्य हम से लेटर आया है पुरे हमको पंचायत को पुरे गाओं को जानकरी है सब विरोध में सभी का विचार है कि नहीं देना है जमीन मतलब नहीं देना है क्योंक हम उस समाज हिसाई समाज से जुड़े वे कोई भी वेक्ति यहां पे नहीं ना आसपास में है तो हम क्यों थे जहां उनके बहुल्य संख्या है वहां पे करे अपना हमारे हां समसान गाठ है छेकर आठ एकर का लगभग वहां भी तो हो सकता है जस्पुर कुनकुरी विधायाक यूडी मिंज है विधायाक महां के वह मुख्य मंत्री के थुरू जमीन का मांग किये चार सो एक चालीस खसरा नंबर है जो की जमीन लगभग साड़े दस ग्यार एकर के आसपास है उसमें से पांच एकर जमीन कबरिस्तान के लिए मांग किये है इसाइक कबरिस्तान के लिए राजनितिक दाओं पेच है सुनने में आया है कि जो यूडी मिंज आतिवासी है पर वो कनवर्टेड इसाइई है इनके लिए मांग किये हैं हो सकता है यहां भी आगे चल के धर्म पर वरतन करवाएं हमारे गाउं में है नहीं आसपास के गाउं में है नहीं हो सकता है इसलिए मांग कर रहे हैं कि यहां भी आना है फिर धर्म पर वरतन करवाना है यह सब होगा अगर आग गवर्मेंट अगर सरकार या कैसे भी करके दबाव पुर्वक अगर जब दस्ती जमीन को लेते भी हैं तो उसके लिए भी हम तैयार बैठें पुरा विरोध करने की पुरा गाओं इस तरह में सब है तो ग्राम सबस्थी आपने बताए कि बैठाट है उसमें कैसा प आप्ती प्रमान तो दें नहीं सकते क्योंकि विरोध है तो कहां से देंगे आ पती ही लगाकराँ से सब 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 सांसाथ में सब और कैसे जो चलतिस गण में हिंदु-ुरोधी सरकार है कांगरेस कि सरकार कि जस्पूर जीला के जो कुनकूरी के विधायक है यूडी मींज करके ये हमेशा आप देखते रहे हैं कि 36 गण में जब से कांग्रेस की सरकार आई है तब से हिंद्ड आज हमारे पवित्र इस्थान मातक कौंसिल्या के धाम चंद्खुरी के समीब जो ग्राम नक्पुरा है वह पांच एकड सरकारी जमीन को कब्रिस्थान के लिए मांगा गया है ये कित्ती वड़ी सर्म की बात है सरकार को सोचना चाहिए कि इतनी प्रवित्र इस्थान जो भगवान सिर्राम करना और निहाल है चंद्खुरी है उसके समीब में बहुत सारे दर्शनारती आते हैं जो द मंदिर सोट मंदल तरफ से इस जमीन का विरोध किया गया है पूरे मंडल इस तर से और आगे भी चलके हम उस जमीन के विरोध में ग्रामिनों के साथ में खड़े हुए हैं अगर सरकार जबर्दस्ति उस जमीन को अबंटित करती है कब्रिस्तान के लिए तो हम उनका रोड म के सरपंच के अहां राजकुमारी साहु नाम है उनका उनसे बात्चित करने के लिए आज हम उनके घर पे पहुंचे हैं कई बार कॉल करने के बाद भी कॉल नहीं उठाया जा रहा था जिसके बाद बोल चत्तिसगर आज उनके निवासवर पहुंचा है रायपूर इसाई के लिए जस्पूर कुनकुरी के जो विधायक है यूडी मिंच उनके द्वारा लगातार कब्रिस्तान भूमी की पांच एकड़ के लिए मांग की जाले थी नगपूरा में इसी सवाल को लेकर जमीनी हकीका जानने के लिए हम उनके निवास इस्थान में पहुंचे हैं तो यह जवाब आया कि वह भी बाहर है लगातार दो दिनों से हम इस विसाय पर बातचित करने का प्रयास कर रहे थे लेकिन अभी तक इस विसाय पर जानकारी नहीं दी गई है सरपंस के द्वारा भी आनका ने की जा रहे है सरपंस के जो पती है संतोस सहु उनका भी कहना है कि वह अभी लगातार बाहर है इस विशाय पर वह कुछ नहीं बोल पाएंगे तो निने तो लिए कि असर कि हाँ इसाई धर्म का कोई नहीं है यहां पर आगल बगल भी नहीं है गाओं में छेटर में तो यहां नहीं देना है क्रुष्थान के लिए जगा नहीं देना है क्योंकि यहां आबादी दिनों दिन बढ़ रहा है जगा भी कम है यहां तो भाई आने वाले भाईश्चा के देखते हुए चारा गाहा के लिए जगा सुरक्षित रखा गया है इसलिए हम लोग कोई दिना नहीं चाह रहा है पुरा गाम सबन में बैठा भी होगा है और अगल बगल के अब भी नहीं देंगे ऐसा करके सब भी गाओं सब्सक्राइब हम लोग भी बोल रहा है जानकारी थी कि मतलब कौन क्या मांग कर रहे हैं मतलब कौन भूमी के लिए पांच एकड़ भूमी के मांग करने वाला कौन है प्रस्तावला इसके बारे में आप लोग को जनकारी थी यह दायक है अना वह मांग किया है तो इहर भूपफर बागल जिसंटे मांग किया होगा नहीं तो जगा देखा हो यहां पर आस पास चुव ए पर भिछ We पर यहां पर हमारे साथ महिला पंच भी है उनसे भी जानते हैं कि क्या उन लोगों के भी जानकारिती की भूमी जो मांग की जारी है उसके संबंद में पर यहां कि जारी हैं लेकिन हम लोग नहीं देंगे स्ट हम लोग कंशिल्या मंदीर के धाम है और हमारे गां में कोई नहीं हैं इसाई धर्म का ना सपास के छेतर में नहीं है और फिर हाल चारा गाह के लिए भी जगा नहीं है तो वहाँ चारा गाह काम चल रहा है और जैसे पढ़ेगा जन संख्या तो वहां आवास भी बनेगा अभी आम लोगों के जूड़े हैं तो गतिविधी कर रहे हैं तो बहुंच सारे गतिविधी के लिए हम लोग को भवन की जरुरत पड़ेगा तो वो प्रस्णाल महिलाओं के लिए भवन का भी काम आएगा जब ग्राम शभव मिटिंग हुआ है तो उसमें सभी लोग विरोध किये हैं कि हम लोग नहीं देंगे करके और साइन भी करके दिये हैं और पूरे गाओं से सब लोग तसिलदार के पास भी जाके जमकिये हैं कि हम लोग यहां कबरिस्तान के लिए जगा नहीं देंगे वो जगा सुरक्षित है हम लोगों के लिए आगे भविश्य में उस जगा का बहुत सारे कारियों में संचालन होना है हम लोग को यह बात पता ही नहीं थी अभी अभी पता चला है कि एक उनकुरी वहां से मांग कर रहे हैं करके अब यह सब क्या है यह कैसे हैं हम लोग जानेंगे यहां कि जमिनी इसकार में यहां कोई हाई ही नहीं ही साई धारम के लोग कि छे जी कि दिवा कि दसके हैं questions तब हम लोगों को जानकारी हो आई तो जानकारी हो फूंचायत पर濡़े कि नहीं देंगे हम कोसिलय धाम पे रहते है हुल में रहते हैं इसाई धर्मे के लिए टा सेल स्लिया नहीं देंगे ह मैं जुछ जगह है Gobra यहां पर आभी गर्वा के लिए चारा गा के लिए आने वाला भविश्य के लिए जगा ऐसी बन रहा है तो मजदूर वर्गा के लिए है वहां पर मकान मनाना है और बढ़ती वी जन्संख्या को देख करके वहां पर हाइज स्कुल, मिडिल स्कुल है हाई स्कुल डालेंगे और हास्पीटल बनेंगे वहां पर और बढ़ती है वह जगह पर भावन के लिए जहां हजारों वेक्ति वहां पर निस्तारी कर सके ऐसी चार-पांच पाइंट वहां पर जो जगह पर चिन्हांगीत है कहा जाए जो सरकारी जगह है तो हम लोग वहां पंचायत पर निड़न ले चुके थे वहां हम गांव पुरह इकठा करके फिर यह उसे गांवालों से लाय लिए तो वो लोग भी आपत्ति कि ए उसके बाद आव हम लोग नहीं देंगे आए शटाई के प्रगाव एक जी उटता है सब्सक्राइब तो आपने देखा कि जो नगपूरा के पंच है जन प्रतिनिधी है उन्होंने बताया कि कि इस प्रकार से सभी गांवाले एक जूट है इस पर उन्होंने तहसिलदार को भी ग्यापन स्वापा है साथ ही आगे भी किसी प्रकार का दबाव बनाया जाते तो गांवाले पूरे एक जूट है लेकिन इस मुद्दे पर जब हम लोगों ने बोल्चतिजगर मीडिया ने ज उन्हें पती संतोज कुमार साहु को है फोन लगा के बकाईदा पूछ रही थी कि बात करना है कि नहीं करना है तो इस संबंद में मामला थोड़ा गरबला जाते हैं तो देखते हैं कि वो इस पर हम आगे भी उनसे बातचित करने की कोशिस करेंगे लगातार दो दिनों से हम उनके घर जाकर इस पर जानकारी मांग रहे हैं अन्य जन प्रतिनीदी हैं उन्होंने बकाईदा या कहा है कि पूरे गाउवाले एक जूट हैं लेकिन जो सरपंच है उसकी ओर से अभी तक इस बारे में कोई भी जवाब नहीं दिया जा रहे हैं लगातार ताल मटोल करके ब बसते हुए दिखाई दिये नगपूरा की धर्ति पर हम मौझूद है जहां पर कब्रिस्तान की मांग की जारी थी जमीनी हक्का जानने के लिए हम रायपूर से निकल कर चंद्खुरी पहुंचे चंद्खुरी पहुंचने के बाद हमने पास में मौझूद नगपुरा वह कब्रिस्तान के लिए मांग किया जा रहा था ग्रामिडों ने हमें बताया साथ इसा जन प्रतिर्मिदियों ने बताया कि नाले के इसपार की जो भूमी है वह कब्रिस्तान के लिए मांग की जा रही थी जस्पूर कुनकुरी के विधायक यूडी मिन्ज जो है यहाँ पर पांच एकड़ की भूमी के लिए तहसिलदार के माध्यम से सरपंच को प्रस्ताव भिजेते की हमें यहाँ पर पांच एकड़ की भूमी चाहिए कबरी स्थन बनाने के लिए जिसके बाद जनप्रति निध्यों ने यहाँ पर बैठक की और साथ ही कई निर्णे भी लिए गए हैं लगातार हम आपको दिखा रहें कि यह वो जमीन है जहाँ पर कबरिस्तान की मांग की जारी थी पांच एकड़ जो भूमी है नाले से जस्ट सटा हुआ ही यहाँ जमीन है नाले के किनारे जो लगा हुआ है और हम कैमरामेंस से कहेंगी कि उधर भी दिखा यह जो सड़क है वह नकपूरा के उस पर जो गाउँ परता है सक्री वहाँ उस और जाता है हम दिखाने का प्रयास करें कि यह जो सड़क है वह सक्री की ओर जाती है और यहाँ पर सक्री और नगपूरा के बीच में जो नाला है नाले के जश्ट मेरे इस ओर दिखाने का प्रयास इधर दिखाएंगे केमरामेन से कहेंगे इधर दिखाएंगे हम बतारें कि यही वह भूमी है पांच से कड़की जहां पर लगत तर कबरिस्तन बनाने के लिए मांग की जारी है जस्पू उसके लिए हमें भूमी चाहिए आप लगतार देख सकते कितना बड़ा जो पांच से कड़की भूमी है यह पुरा नाले के किनारे से फैला हुआ है लगतार चारो तरफ बबुल के जो पेड़ है वो लगे हुए है और उस और हम दिखाएंगे कि जाम के पेड़ भी जाम के पेड़ तक वहां जो आपको दूर में बौंडरी दीख रही होगी जो दूर में बौंडरी दीख रही होगी वहां से फैला हुआ यह अलाका है वो जो आपको रोड में जो इमारत दीख रही है वो छोटा सा बना हुआ वहां से यह भूमी सुरू होती है और नाले के किनारे तक पुरा फैली हुई है पांच एकड़ की भूमी जहाँ पर कबरिस्तान की मांग की जा रही है कैमरा मैं सुभम साहो के साथ हरिस साहो बोल चत्तिसगर